हाय फ्रेंड्स, नमस्ते, सत श्री अकाल। कैसे हो आप सब? आज मैं फिर से आ गया हूँ अपना नेक्स्ट वीडियो लेके। और आज मैंने सोचा नॉर्थ से थोड़ा साउथ की ओर स्विच किया जाए। तो हाँ, आज मैं साउथ की जो फेमस डिश है वो बनाऊंगा, idli और सांभर। फ्रेंड्स, idli जो है वो बहुत डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल से बनती है। लोग Rawa idli बनाते हैं, राइस से भी idli बनती है और दाल से भी idli बनती है। लेकिन आज जो मैं idli बनाऊंगा वो मैं दाल और राइस की जो मिक्स्ड idli होती है वो बनाऊंगा। बेसिकली मैं उड़द दाल, राइस और इन दोनों से जो है मैं idli बनाऊंगा।
आज मैं दाल और राइस की idli बना रहा हूँ, मैंने आपको बताया था। तो ये मैंने दाल ली है, उड़द की दाल है जो बिना छिलके की होती है। इसको मैंने भिगो के रखा था, तो ये इस तरह से तैयार है आपके पास। अब राइस राइस भी मैंने पानी में छः घंटे से पहले भिगो के रखे थे, अब मैंने निकाल लिए हैं। तो आप देख सकते हो जो मैं बेसिकली मैं रेशो लेता हूँ टू is to one लेता हूँ। मैंने जो डबल जो है राइस लिए हैं उससे हाफ मैंने दाल ली हुई है। Then उसमें फर्मेंटेशन के लिए मुझे दही चाहिए होगा, मैंने दही रखा हुआ है। और बेकिंग पाउडर चाहिए होता है, बेकिंग पाउडर और सोल्ट। तो और ये सब जो इंग्रेडिएंट्स है जो idli के लिए चाहिए। तो चलो फिर idli स्टार्ट करते हैं।
पहले मैं दाल ग्राइंड करूँगा। आपको दाल और राइस दोनों ही अलग अलग ग्राइंड करने होते हैं। तो पहले मैं दाल ग्राइंड कर रहा हूँ। आप देख सकते हो दाल मैंने ग्राइंड करके रख ली है और अब मैं जो है राइस ग्राइंड करूँगा। राइस मैंने मिक्सर में ले लिए हैं और अभी मैं राइस जो है ग्राइंड करने जा रहा हूँ।
पहले मैंने दाल ग्राइंड की थी, अब ये मैंने राइस भी ग्राइंड करके रख लिए हैं। अब मैं इन दोनों को मिक्स करूँगा। अब मैंने दाल और राइस दोनों मिक्स कर लिए हैं, इनको अच्छे से मैं मिला दूंगा। इस तरह से आपको करछी से स्टिर करना है ताकि इनका जो है एक दूसरे में बिल्कुल जो मिक्स हो जाए। अब मैं इसमें दही मिक्स कर रहा हूँ। और अब मैंने इसमें एक <clears throat> एक स्पून मैंने इसमें नमक का मिक्स किया है और अब मैं इसको अच्छे से मिला दूंगा। फ्रेंड्स, मैंने दही इसमें मिक्स कर दिया है। अब इसको फर्मेंटेशन के लिए टाइम चाहिए, तो पंद्रह से बीस मिनट मैं इसको रेस्ट पे रखूँगा और उसके बाद फिर हम idli का नेक्स्ट जो प्रोसेस है वो स्टार्ट करेंगे। ये आप देख सकते हो, ये मेरा जो idli का जो बैटर है वो प्रिपेयर है। ये इतना फूल चुका है, इसका फर्मेंटेशन ऑलमोस्ट हो गई है। अब मीनवाइल अब हम idli को जो है बेक करेंगे। तो उसके लिए मैंने आ, जो पानी है उसको मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है। इसको दस मिनट तक मैं गर्म करूँगा। पाउडर डालूँगा, एक स्पून मैं इसमें बेकिंग पाउडर डाल रहा हूँ। और बेकिंग पाउडर डालने के बाद मैं इसको स्टिर करूँगा, मिक्स करूँगा। आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको जो मिक्स करना है एक ही डायरेक्शन में आपकी जो स्पून है वो चलना चाहिए। अगर आपने इसको दो तरफ से घुमा दिया तो इसकी जो हवा जो है वो सारी ख़त्म हो जाएगी। तो आपको एक ही डायरेक्शन में स्पून को घुमाना है। लाइक अगर आप इस तरह से एंटी क्लॉक घुमा रहे हो तो आपको इसी तरह से इसको स्टिर करना है।
मीनवाइल जब तक पानी गर्म हो रहा है, आप जो idli की जो ट्रे है इसको ग्रीस कर लीजिए। मैंने इस तरह से ऑयल इसमें ये ग्रीस कर लूँगा ताकि जो idli है वो चिपके ना। अब आप देख लीजिए मैंने जो idli मेकर में है बैटर जो है वो सेट कर दिया है और पानी भी गर्म है, तो अभी मैं इसको पानी में रख के इसे कवर कर दूँगा और, और अभी हम इसे दस मिनट तक पकाएंगे। हम पहले एक बार चेक कर लेंगे कि हमारी idli पकी हुई है कि नहीं। तो पहले मैं एक बार फोर्क से इसमें चेक कर लूँगा। अगर इस तरह से ये साफ़ आपका आ रहा है, चिपक नहीं रही है, तो मीन्स आपकी idli प्रिपेयर्ड है। तो हमारी जो idli है वो प्रिपेयर्ड है। अब मैं इसको निकाल लूँगा। बिल्कुल एकदम स्पॉन्जी जो idli है वो बन के प्रिपेयर्ड हो गई है। अब मैं इसको जो उल्टे स्पून की हेल्प से इसको पूरा जो है मैं इसको निकाल लूँगा। और ये जो आपकी idli है, ये देखिए idli इस तरह से ये बन गई है। ये बिल्कुल आप देख सकते हो एकदम स्पॉन्जी जो idli है ये आपकी प्रिपेयर्ड है।
तो अब हम बनाएंगे सांभर। तो सांभर के लिए क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए होते हैं पहले आप एक बार देख लीजिए।
दाल, जो तुअर की दाल होती है या अरहर की दाल जिसे कहते हैं, वो आपको दाल चाहिए होगी। उसके बाद सांभर में सबसे इम्पोर्टेंट होते हैं वेजिटेबल्स। वेजिटेबल्स आप कुछ भी डाल सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे ये आ, कद्दू रखा हुआ है काट के, beans हैं, dumpling sticks हैं, tomatoes हैं और हरी मिर्ची हैं। ये तो बाद में जब उसको सांभर को फ्राई करूँगा तब डलेंगी। अदरवाइज़ मैं सबसे ज़्यादा जो है मैं गाजर इसमें प्रेफर करता हूँ, क्योंकि जो जो सब्जियाँ मैं नहीं खाता हूँ वो सब मैं सांभर में डाल लेता हूँ, क्योंकि वो उससे हेल्दी भी रहती हैं और सांभर में टेस्ट भी आ जाता है। लाइक beans मैं नहीं खाता हूँ तो मैं उसको सांभर में ज़रूर प्रेफर करता हूँ। अगर सीज़न है तो carrot मैं ज़रूर सांभर में। मसाले जो हमें चाहिए होते हैं, आ, सबसे इम्पोर्टेंट करी लीव्स जिसको आ, कड़ी पत्ता कहते हैं। उसके बाद आपको आ, सांभर मसाला चाहिए होता है, हल्दी आपको चाहिए होती है, आ, सूखी मिर्ची, मस्टर्ड सीड्स, सरसों के जो सीड्स होते हैं, सॉल्ट वो तो चाहिए ही चाहिए, और अगर आप चाहो तो थोड़ी सी रेड चिली भी इसमें डाल सकते हो। तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स हैं जो आपको सांभर में चाहिए होते हैं। दाल बॉईल करेंगे तो मैंने दाल जो पहले धो के रखी हुई है इसको मैं कुकर में डाल के बॉईल कर लूँगा। इसमें एक चम्मच मैं जो नमक इसमें ऐड कर दूँगा, हल्दी मैं इसमें डाल दूँगा और एक स्पून इसमें मैं सांभर मसाला डाल के इसको मैं बॉईल कर लूँगा। अब इसमें पानी ऐड करेंगे। जितनी आपकी दाल है उससे आपको तीन गुना पानी जो है उसमें ऐड करना होता है।
स्टार्ट मत करना आपको। अब दाल को जो है हम बॉईल कर लेंगे, और कभी भी दाल के साथ पहले ही वेजिटेबल्स मत डालना, क्योंकि अगर आप दाल के साथ वेजिटेबल्स पकाओगे तो वो बिल्कुल ही सोगी हो जाएंगी, बिल्कुल वो गल जाएंगी। तो पहले दो विसल दाल को लगवानी है, उसके बाद उसमें वेजीज ऐड करनी है। जैसे मैंने आपको कहा था दाल को दो विसल जब आ जाए उसके बाद उसमें वेजीज ऐड करनी है। तो मैंने दाल को दो विसल लगवा रही है। अब मैं इसमें जो है सब्जियां जो है ऐड कर रहा हूँ। मैंने इसमें pumpkin ऐड कर दिया है, सारी वेजिटेबल्स मैंने इसमें ऐड कर दी हैं। अब मैं इसमें मैंने इमली जो भिगो के रखी हुई थी तो उसका जो मैं पानी है वो भी मैं इसमें डाल रहा हूँ। पहले मैंने इसलिए नहीं डाला था क्योंकि खट्टा अगर आप पहले से डाल देते हो तो वो दाल में गलने में जो टाइम लग जाता है, तो इसलिए अब हमारी दाल ऑलमोस्ट रेडी है। तो अब मैं इसमें इमली का पानी जो है ऐड कर रहा हूँ।
वो ये हमारा जो सांभर है प्रिपेयर्ड है, आप देख लीजिए सारी वेजिटेबल्स जो हैं वो पक गई हैं, दाल भी पक गई हैं। इसको थोड़ा सा करछी से स्टीर कर लीजिए। और मैंने आपको कहा था कि वेजिटेबल्स बाद में डालनी है, उसका यही फ़ायदा है। आप देख लीजिए आपकी सारे जो वेजिटेबल्स हैं वो आपको पूरी अच्छे से इसमें दिख रही हैं, पकी भी हुई हैं लेकिन घुली नहीं हुई हैं, तो इसीलिए मैं वेजिटेबल्स जो हैं वो बाद में डलवाता हूँ। और अब ये बॉईल हो गया है, अब नेक्स्ट हम इसको फ्राई करेंगे।
ऑयल है वो गर्म हो गया है और मैंने अब इसको बिल्कुल कम आंच पे रख दिया है, क्योंकि अब इसमें मैं जो है स्पाइसेस डालूँगा। तो सबसे पहले मैं इसमें मस्टर्ड डालूँगा, उसके बाद इसमें आपको करी लीव्स डालनी है, उसके बाद आपको इसमें मिर्ची डालनी है, और इसको आप इसको थोड़ा थोड़ा जो है स्पून से स्टीर करते रहिए। जब ये आपके लीव्स और जो मिर्ची हैं जो ब्राउन हो जाए, अब आपका टाइम है इसमें आपको टमाटर और हरी मिर्ची इस पे अभी आप एक स्पून जो है नमक डाल दीजिए, ताकि जो टोमेटोज जो हैं जो आपके गल जाएं। एक चम्मच आप इसमें हल्दी डाल दीजिए और एक चम्मच सांभर जो मसाला है डाल दीजिए। एक चम्मच सांभर मसाला हमने बॉईल करने के टाइम पे डाला था और एक अब हमने इसे फ्राई करने के टाइम पे डाला है। अब इसको आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए। जो मसाला है प्रिपेयर्ड है और मैंने अब इसको गैस से उतार लिया है और मैंने सांभर को गैस पे रख दिया है। और ये जो है हम इसको अब ये सांभर में ऐड कर देंगे।
इसको मिक्स कर दीजिए। इसको फ्राई करने के बाद पाँच मिनट तक आप इसको मीडियम आंच पे पकाइएगा और आपका जो सांभर है प्रिपेयर्ड है।
तो फाइनली मेरा सांभर और idli दोनों बनके प्रिपेयर्ड हैं और मैं भी बिल्कुल प्रिपेयर्ड हूँ इनको खाने के लिए। तो अभी ये मैंने लिया idli, इसको मैंने अच्छे से सांभर से मिक्स किया। ओह वाह। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और मुझे ऐसे ही सपोर्ट करते रहिएगा। Thank you.